उप्चनाओं से पहले स्यासी वार, शिवराज के निशाने पर नाथ, कमलनाथ का शिव पर प्रहार, बयानों की बाढ़ में मुद्दों पर पड़ी मार उनने अपने घमंड के कारण पूरी पार्टी को बिखेर दिया अगर वो घमंड वाले वाक्य उप्योग नहीं करते, तो पार्टी में बिखराव नहीं होता, बिखराव नहीं होता, तो ये परिवत्तर नहीं होता कैबिनेट मंतरी ओम प्रकाश सकलेचा के इस बयान से साफ है कि उप्चनाव में कॉंग्रेसी खेमे से बीजेपी के निशाने पर सिर्फ और सिर्फ कमलनाथ है मुख्य मंतरी शिवराज सिंग चोहान का आईफा को लेकर किया गया ट्विट भी उसी कड़ी का अगला पड़ाव है जिसमें वो आईफा रोकने के बहाने कमलनाथ पर जूटे बादे करने का आरोप लगा रहे हैं साथ ही जनता के फैसले को शिरुधार करने की बात भी कह रहे है वही कॉग्रेश ने मुख्य मंतरी के आरोप पर पलटबार किया है वे जिस मंच पर चाहें खुली चर्चा के लिए कमलनाथ जी तयार है मुख्य मंतरी शिवरा सिंग चोहान के वार के बारीत पूर मुख्य मंतरी कमलनाथ के पलटबार की देवास जिले के हाट पिपलिया की चनावी सबा में कमलनाथ ने शिवरा सिंग चोहान को 15 साल का हिसाब देने की चनोधी दी नाथ की चनोधी पर बीजेपी ने चुटकी लेने में देर नहीं की किल्ला के पिरते की कमलनाथ 15 महिने का हिसाब दो शिवरा जी मैं इसाब देने को तेरा रूम आजाएए वह खड़े हो जाएए जंता के सामने आजाएए और आजाए हो जाएए मेरे पास तो शाड जैरा मह allegedly अईये वहर आपको इसाथ देता हूं आजाईए आप 15 साल का हिसाथ केता दे जिरे जनता को जवाब कमल्नाजी को देना है और तुर्णा करना है तो कल ले सबराजी के 5 महीने बनाम कमल्नाजी के 15 महीने दाइवाई यहां वहां की बात न करें, 15-25 साल की बात न करें, बात करें अभी 15 महीने की जो 15 महीने लगातार सरकार में कमलाज जी रहे हैं, बचन पत्र 5 दिन, 100 दिन, 10 दिन का बादा जो कर रहे थे उस पर जबाब देना होगा दिगजनेताओं की बयानबाजी से चुनावी माहूल बनने लगा है। कांग्रिस बीजेपी दोनों राजनितिक लड़ाई के साथ ही बयानों के बाउंसर एक दूसरे पर फैक रहे हैं। कई बार इस बयानबाजी में मुद्ध हवा होते नजर आते हैं। लेकिन बयानों के ज स्यासत तो लाजिमी है ही और सियासत भी स्यासत की जिसमें आरोप प्रत्यारोप एक दूसरे को लेकर ऐसी ऐसी बाते कहना कि जिसमें सामने वाला बिलकुल बाहें अपनी सकेल कर उपर करके एकदम लड़ने के लिए युद्ध के लिए तयार हो जाए। और कुछ उसी तरह का मद्यप्रदेश में इन दिनों हम परिवेश्ट देख रहे हैं वातावरंड देख रहे हैं और शिवरा सिंग चौहान ने एक बड़ा हमला ये बोला है कि आईफा आपको मुबारक हो कमलनाजी और कोई जरूरत मद्यप्रदेश में नहीं है और एक तरह से उन्होंने एक द सुचता हूँ गाओं की तरफ किसान की तरफ गरीब की तरफ उस नौजवान की तरफ जिसको रोजगार की जरूरत है एक इस तरह का भी डिवाइड इस एलेक्शन के पहले हमको नदर आ रहा है और यहीं वज़े है कि मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चौहान ने उन कंपनि डिनी ने राशी इन कंपनियों से आईफा वॉड के नाम पे लिए राशी कंपनियों में सारुजनिकष्ए। भी कुछ कम्पनियां हैं और कुछ बड़ी कॉर्परेट कम्पनियां भी हैं तो ये आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला चलेगा कोई हिसाब मांगता है तो कमलनाज जी कहते हैं 15 साल का मुख्यमंत्री जी आप जवाब दीजे तो मैं भी अपने 11 महीने का जवाब दूँगा और आज से ठीक एक महीने बाद आज 3 अक्टूबर को हम ये बात कर रहे हैं और 3 नमंबर को जब हम बैठेंगे एक महीने बाद आज जब हम बात कर रहे होंगे ठीक एक महीने बाद तो हम ये बात कर रहे होंगे कितना वोटिंग प्रतिशत रहा किधर कम रहा किधर जादा रहा यानि ठीक एक महीने बाद मद्य प्रदेश में तीन नवंबर को मद्दान होंगे 28 विदान सभा क्षेत्रों के लिए उप्चुनाओं के अंतरगत तो मिलिये उन महमानों से जो हमारे साथ हैं मेरे साथ स्टूडियो में हैं कॉंग्रेस के युवान नेता और प्रवक्ता ग्वालिय से हमारे साथ हैं और सुशील शर्मा जी हैं वरिष्ट पत्रकार और राजनीतिक इसलेशक सुशील जी बहुत आपका भी स्वागत है आशीश जी के साथ बहुत शुपकामना है कि आप पूरू की तरह अपनी सक्रियता को यथा श्रीक रुप्राप्त करें सबसे पहली टिपणी आप ही की लेकर मैं आगे बढ़ता हूं आप किस तरह देखते हैं यह जो आरोप प्रत्यारोप का क्रम अब शुरू हो गया है और और तेज होने की तरफ बढ़ गया है अब डिबेट को लेकर कमलनाज शिवराज जी को ललका रहे हैं और शिवराज जी ने अब काटे की लगाई अंतिम चरण में पहुंच रही है जैसा आपने बोला है तीन नौंबर के पहले तक की तमाम कवायद चलेगी एक दूसरे के खिलाफ इस तरीके से मोर्चे खोले जाएंगे लेकिन मुद्दा यही रहेगा कि सबसे महत्मूर बात यह रहेगी इसमें कि जिस वोटर को साधने की कोशिश कर रहे हैं वोटर शिवराज चिंग चोहान की टियारती में रहा है वो चाहिए गरीब हो किसान हो मजदूर है उनको फोकस करके ही शिवराज चिंग चोहान ने पिछले 15 साल में सरकार चलाई थी और उस लगातार दो बार वो उसी आधार प में आपको ला रहे हैं क्योंकि बीजेपी में एक मैसिज ये भी हो कि हम चुनाओ भले हार गए थे लेकिन हमारा वोट परसंच बहुत ज्यादा कम नहीं हुआ था और वोट संख्या के मामले में हम कॉंग्रेस पे ज्यादा रहे थे तो यह जो आकलन बीजेपी का है यह आक अब मात आती आइफा की देखिए आइफा के आयोजन में अगर शिवराश्चिंग च्वान खोट निकालने की कोशिश कर रहे तो मुझे लगता यह मद्यप्रदेश के लोगों के साथ जागती है आइफा एक अवार्ड फंक्शन है हम चाहते हैं हम चाहते हैं फिल्म सिटी अब हो का मिलेगा शिवराश्चिंग को हम भी ब्रैंडिंग करते हैं उनका ब्रैंडिंग करने का तरीका आलग था लेकिन कमलनाच का तरीका अलग लेकिन आप आइफा को इस नजर से देखेंगे यह नाचने गाने वाला यह नहीं चलेगा मुझे लगता है मर्द्व बढ़ रही है और जिस तरह से चनौतियां दी जा रही है और राजनीती में हमने देखा है कि वो मौका भी बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लेता कि जब सारी चीजें बिलोद बिल्ट भी आने लगती है कमलनाच जी और शिवराश्ची से काम लेने वाले राजनेता हैं लेक बहुत लोगों की जिन्दगी आउलेट पुलट हुई है इन सारी चीजों से उन सारी चीजों की अकाउंटबिलिटी से बचने के रिए सबसे अच्छी चीज है कि पूरवती सरकार जिसके पास 11-12 महीने का समय था अगर देखा जाए फिल्टर करके समय तो उसके उपर आरो बोद्यों के जब से शुरू हुई है आज तक सूचनी और पर सूचनी आ रही है कभी इसका ट्रांसफर हो जाता है यहां तक के अब तो एक मरतक का ट्रांसफर कर दिया गया यह तो मतलब इंतने हाएं पार हो चुकी है यह सारी चीज है और सिर्फ स्कोरिंग की उपर देख चाहते हैं तो बदल दीजिए कभलनात जी वह मुख्यमंतरी रहे जिनको आईफा नहीं पता था वो खुद कहते थे मैं समझता पहले को कोई फुटबॉल वगएरा फीपा जासा कुछ होगा जब उनको पता चला तो उन्होंने कहा कि अच्छे रोजगार इससे मिल सकता है टूरिजम का बढ़ावा मिल सकता है ब्रांडिंग होती है प्रदेश की प्रदेश की सोची जब आएगा तो चोटे छोटे रोजगार उत्पन करेगा ट्रांसपोर्ट के हैं ट्रावलिंग के हैं होटल इंडस्ट्री के हैं बहुत सारी चीज़ नहीं किया गया था लेकिन अपने सिर्फ इस बात के लिए कि हम नहीं लाए थे ये लेकर आए थे ये इनका काम है इनका कारणामा है तो इसको हटा दिया जाए तो ये प्रदेश को नुक्साना पहुचा रहा है हो अपने व्यक्तिगत चीजों को लेके जो बहुत ही गलत है आप तो रोजगार देने के इंदर है सफल रहा है आज कमलनाच जी ने बहुत अच्छी बात कही कि आ जाएए सामने आमने सामने ये सारी बातें जो है वार और और ये क्रिया प्रतिक्रिया ये सारी चीजों से बहतर है शरत जी कि आमने सामने आकर बात करने मुझे आज भी या थे दिग्विजे सिंग कि पाइले कितनी अच्छी डिबेट होती है बहत होती है लोग महाषए बाट कहते हैं नुक्सान जनता की नुकसाथिर और जनता नियाय करेंगी। आप किस तरह देखते हैं इन तमाम मसलों को और क्या कहेंगे। तब हमें जाके लोकारपन करने का एक निर्णा लिया था। तब हमने ये कहा था कि हम ये चुनाव अपनी पांच महा की सरकार की उपलगधियों के बेसिस पे लड़ना चाहते हैं। और ये टोन सेट वहीं से हुआ है। पिछ कभी होती थी जातेवाद, परवारवाद और तुष्टी करन अब वो हट चुकी है। अब विकासवाद और राश्रवाद की बयार चली है और कॉंग्रेसियों को भी आके इसमें मिलना ही पड़ेगा। दूसरा विशे, देखिए आपने फूल सिंग बरःया जी का भी वो वीडियो देखा होगा। परंतु ये कहीं से आया और यससरे जो फायदा होता है, वो बेसिकली कॉंग्रेसियों को ही होता है, तो कॉंग्रेस ने वापिस से अपना जो उनको जो एक विशेश उसमें रुची है समाज को बाटने के वो प्रयास कर दी है यानि कि निश्चित ही यह जो विकास की जो डिबेट है कि 15 माह में कमलनाज जी ने क्या किया पांच माह में शिवराज जी ने क्या किया उससे में जब जनता के पास राशन पहुचाना है बेसिक एमेनिटीज उपलब्त करानी है उस समय घर में नहीं है दाने और अम्मा चली भुनाने वाला हिसाब किताब नहीं हो सकता मद्ध प्रदेश में आईफा की जरुवत नहीं है अभी इसलिए निड़ने लिया गया तीसरी बात बात अभी रोजगार की उठी तो मैं अबास जी को याद दिला दूं कि कमलनाज जी ने अपने संग्शिप्त समय में एक मैगनिफिसेंट MP कारिकरम कराया था और मैगनिफिसेंट MP का मतलब ही होता है कि एक एक मैगनिफिसेंट मतलब एक अच्छा मद्यप्रदेश और पंद्रा मां में कमलनाज जी ने तो नहीं बना दिया और वो जो निवेश्कों के सामने जो मत्यप्रदेश की चीज़ों आप ने चार प्रतिशत हुआ करेकाल के अंदर हुई और आपने फिर से बढ़ा दी उस बेरोजगारी दर को मत्यप्रदेश ज्वाओं ने की आपके कराया हमने हमने मूल नाशी का क्राफ लागे खड़ा किया जिसकी आपने निकल की और एक आप दो आपको अशी जी आपन दोलों का क्रम है यह जैसे आप सरकार चलाना है ना दो लोगों की यह ऐसे ही क्रम है यहां मेरा भी है आपका भी है देखिए आप भी बोल चुके मैं भी बोल चुका लेकिन इतनी चोटी जी बात है कि आप पंद्रा साल को चल्चल नहीं करता चाते है तो आप लोगों की असेज़ता होती है हमने तो हर हर साल का इरादा कियाता है इसाब किताब बेने का चलिए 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 तरह बिजली की तरह चमकने लगी हैं प्रवक्ताओं की वह बताता है कि चुनाव खरीब है सुशिल जी और आप चुनाव को आगे किस तरह जाता हुआ देखते हैं बयानों के तीर तो चलेंगे और यह दोनों सेना पती जो अपनी अपनी पार्टियों के हैं मैं फिर हैं जो संयम बरतने में बिल्कुल विश्वास नहीं भी करते हैं लेकिन मुद्दों की तरफ अगर मैं बात करूँ आपकी क्योंकि यह अक्सर मसला उठता है कि जब इस तरह की बहत चुड़ती है तो मुद्दे पीछे चूड़ जाते हैं क्या आपको लग रहा है कि यह बा राजनिसिक व्यक्ति या राजनिता तब ज़्यादा परेशान होता है जब जनता में कोई एहसास नहीं होता चुनाओ को लेकर कोई चहल कदमी या कोई गर्मा गर्मी जनता में दिखाई नहीं देती तब वो मुद्दों से हटके ऐसी बाते कहना शुरू करते हैं जिससे ज जनता चार्ज होना शुरू हो और आप देखेगा हो सकता है आने वाले समय में इससे भी जादा भाशा का निचला इस तर आपको देखने को मिले क्योंकि जनता ये चुनाओं को लेकर अभी वैसी जागरुपता उनमें वैसा उत्वा नहीं दिख रहा आप देखिए जहां देखने सिर्फ कार्करता भर पहुंच जनता इस वक्त गौर्ड बनी हुई है तो जनता की खामोशी नेताओं को बहुत ज्यादा खलती है जनता में उत्वा होता है तो नेता समझता है कि उसकी बाद जनता तक पहुंच रही है मुझे लगता है दोनों ही दल कोशिश कर रह है लेकिन जनता इस वक्त कोई रियाक्ट नहीं कर रही है इस कारण जो है आप देखी कि भाशा का इस तर बदला जा रहा है अब जी चलिए मुझे लगता है कि कुछ थोड़ा सा व्योधान हुआ है मैं फिर लौटूंगा सुशील शर्मा जी की तरफ एक छोटी टिपणी अबास हफीज जी की लेकर मैं चलूंगा फिर गॉलियन जाहा MORE साथ ही आशीज जी हमारे साथ है हफीज आप फिर मैं फिर कहूंगा कि मुद्दों की तरफ आना ज्रूरी होगा आप में ये कमी ये दोनों तरफ से है बीज येपी की तरफ से भी आपकी तरफ क्या है कि हमारा काम मुद्धों पर चल रहा है शुरू से हम पे तो आरोप लगाया भारती जंता पार्टी ने के आप लोग तो आफिसस से बाहर नहीं निकल रहे हैं हम देखिए कितने बड़े-बड़े आयोजन कर रहे हैं जो तताकतित सदसिता अभियान चलाया इन्होंने उस वकत हम क्या कर रहे थे यह आज दिखाये जंता को हमने 28 विधान सबाओं के उपर माइक्रो लेविल पे जो उनकी जरूरत हैं जो वहां पर होने के काम हैं उनको अपने वचन पत्रों के अंदर जो हमने एडिशनल विधान सबावार वचन पत्र दिया है वो हमने पहली किसी भी आज तक भारती जंता पार्टी की सरकारों में देखा कभी ऐसा नहीं हुआ और हमने हमारे जो 51 मुख्यों पूरे किया है उनको भी हमने पब्लिश करके जंता के बीच में दिखाया है यह पूरा हुआ है यह हिसाब किताब है यह दिया हमने और 20 वदान सबाओं के किताब है यह उआर पर माइक्रो लेविल हमने वदे किया है कि यह यह काम आपके के लिए हमला करना और खुद जनता के पास जा रहा है वोट मांगने उनकी जरुवत नहीं पूछ रहा है उनको क्यों क्यों पूछेंगे 15 साल का मामला आजाएगा कि आपने काम ही पूरे नहीं किये हमारे 28 वधानसभा सीटों के बचन पत्रों से जो एक बुकलिट है चार पन कि तरफ लोटने की बाद जब मैंने कही तो जवाब सुना आपने अब आस अफीस आपका जी आशी जी जी देखिए देखिए सबसे पहले को एक फ्रेज होता है शरत जी क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी तो कॉंग्रिस मद्ध्रदेश में और राश्ट्री इस्तर पर क्र क्रेडिबिलिटी से गुजर रही है क्योंकि इन्होंने लगातार अपने मैनिफेस्टेज को एक रद्धी का पेपर साबित किया है कभी फॉलो नहीं किया मैं क्रेडिबिलिटी की अगर बात करूं तो अगर विजय माल्या जो एक भगोड़े यहां पर उध्योपती है अग अगर लोन मांगने जाएंगे तो उनकी सिबिल चेक होगी कोई बैंक उनको लोन नहीं देगी इसी तरीके से पंद्रा महाचली कमलनाथ सरकार जो दिगविजय सिंग जी के साथ एक जो कोईलेशन में चल रही थी उस पे मद्दप्रदेश की जंता विश्वास ही नहीं कर सक संबल योजना बंद कर दी दीन दियाल रसोय योजना बंद कर दी एक बात और 15 साल की जड़ा है मैं देता हूं मौका आप जी दो अजार तीन में शरजी एक नारा चलता था कि चारों और अंधेरा है और चौकीदार लोटेरा है मद्दप्रदेश की सड़क की सीमा जैसे प बिजली घर लोग इसलिए जाते थे पूछने कि बिजली कब आईगी अब उल्टा होता है यह जानना चाहते हैं कि बिजली कब जाएगी तो मद्दप्रदेश में 15 साल में जो सिंचित रखवा कभी 7 लाग करोड था वो 40 लाग हैक्टेर हुआ 7 लाग हैक्टेर था उसके बाद जो कभी मद्दप्रदेश का बजट 20 लाग करोड होता था वो 2 लाग करोड हुआ मत्प्रदेश की जीडीपी को जिस तरह से भारती जन्ता पार्टी ने बढ़ाया तो 15 साल की उपलब्दियों पे कॉंग्रेसी जब चाहें बहस के लिए आमंत्रित हैं दूसरी बात ये प्रेजिडेंशिल फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी नहीं है हमने तो बहस छेड़ी दिये अब यह आए आए आखड़ो सायथ और हमारे बातों का जवाब दे अपने आप बहस हो जाए क्र Blend के अधर बैट है निक्राइब किसकी है क्रिकर लिए इक लिए बेंडिने की वाइठा है 2-5 करोड रोजगार प्रतिवर्श देने का वादा करके आज 6 साल के अंदर 12 करोड होने थे 14 करोड नौक्रियां चीलनी है यह आपकी गलत नीती desap Candian इंकी बात कर बहुत नीचे कर दिया जीडीपी आज माइनस में चले गई आप तर्क देते हैं कि दूसरे देशों की नहीं भी गई यह साथ में तो चीन की क्यों बढ़ गई है हम उनसे कंपेर करना चाथे हैं अपने आपको जो तरक्की करता है उनसे कंपेर नहीं करते जो नीचे जाते हैं और नीचे जानमbenवालों में व antiqu से नीचे हम है उसक़ हमारी बात करते हैं आप ने सिंचित रगबे की बात करी हमने किसानों को बजनी देने का का काम किया आदी कीमत की उपर हरे जिन किसान भाइयो को आप 25000रपय के नहींद्र मोङदड़ कैंदर जो आप पंदरा हजार वाले को जो आप दे थे थे हम ने उनको آट हजार रुपे के अंदर दिया अरे आप हमसे बात करते हैं हमने सौ रुप्या यूनिट पर सो रपिय सो यूनिट ढाँ किया हम रैथ कौर्ट बाइट किया आपके जमाने के अंदर शुदता के उपर युद खतम हो गया ऐसी बहुत सी चीज़े हैं लेकि समय जारत नहीं देगा मैं चालता हूं कि आप बन बन आईएगा कभी और आपने मुख्यमंतरी महोद ऐसे कहिएगा कि वो भी बहस जनता के सामने करें कमलनाज जी और शिवराज जी की डिवेट के पहले आप लोगों की डिवेट जरूर हम कराते हैं मेरा मुख्यमंतरी तो हमेशा अपना रिपोर्ट कार्ट पेश कर रहा है और आपको नाकर नातरा साबित कर रहा है सुशील जी मुझे यह बताइए बहुत कम वक्त है 30-40 सेकेंड में बताइए क्राइस ऑफ क्रेडिबिलिटी यह जो शब्द यूज किया यानि विश्वस्नियता का संकट क्या आपको लगता है कि यह विश्वस्नियता का संकट कॉंग्रेस की तरब जो बीजेपी का हमला है औ अगर 47,000 वोट सिर्फ बीजेपी को ज्यादा मिले तो इसका मतलब है कि दोनों पक्षों को जनता ने बराबर महत्व दिया जोनों पक्षों के लीडर जो चेहरे थे उनको बराबर महत्व दिया यह बात तो लेकिन कौंग कमलनाथ को जनता नहीं हटाया इसका कमलनाथ को हटाया उनकी क्रेडिबिल्टी का संकट उनके विधायकों के बीच में था उन्होंने उनको अपदस्ट किया यह कहके कि हमारे को समय नहीं देते थे हमारी सुनवाई नहीं होती थी अब यह असली सुनवाई जो है सुप्रीम कोड जिसे कहते जनता उसके भी जा रही है वहां ता हुगा कि क्रेडिमिल्टी का संकट कमलनाथ के लिए था यह जल्दी बोल दीजा आशी जी बहुत जल्दी कम वक्त है मेर लिया जाता है कि सर्दारें रिपीट नहीं होगी पंद्रा साल बाद भी शिवराज जी की अगर लोग प्रियता जादा है वासी जनता पार्टी का मत प्रतिशक ज्यादा है चलिए चलिए बहुत दिन में कर्ज माफ का आपने चारहा जार का बयोगता देने का और इस और मत प्रदेश में चलिए बहुत दन्यवाद अपास हभी साब धन्यवाद आशी जी तो चुनाओ बहुत अनकरीब खड़ा हुआ है और हमसे ये कह रहा है कि मत प्रदेश की फिजाएं अब जोशीले राजनीतिक वक्तव्यों से गूंज रही हैं गूंजने लगी हैं और बंसल निउस का स्टूडियो भी उसका साक्षी बना है निश्चे तोर पर ये बहस और तेज होगी आने वाले वक्त में लेकिन जनता के दिल को चुने वाली बहस जनता से जुड़े मुद्दों को चुने वाली बहस और जनता को भावनात्मक रूप से प्रभावित करने वाली ब पुश्कार